सो फाइनली कल 4 मार्च है एंड physics की आपकी बोर्ड एग्जामिनेशन है। आप जब ये वीडियो देख रहे हैं बच्चा, सुबह के 9 बज रहे हैं लगभग, एंड आज पूरे दिन आपको है ना क्या करना चाहिए ये इस प्यारे से छोटे से वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। बट वीडियो को स्टार्ट करूँ उससे पहले मैं आप लोगों से इतना ज़रूर कहूँगा बाबू कि बहुत ज़्यादा ना कल के वीडियो में ही बताया था, पैनिक मत होइएगा। देखिए वो बच्चे जो शुरू से पढ़े हैं बाबा ssp के चाणक्य नीति, ब्रह्मास्त्र, फिर उसके बाद हमारा ये ब्रह्मास्त्र की क्वेश्चन प्रैक्टिस एंड दबंग Batch, इतनी सारी चीज़ें हमने दी हुई है चैनल पर। वो बच्चे जो लगातार देख रहे हैं, डे वन से प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनको physics में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। कल जब वो एग्ज़ाम हॉल में आप बैठोगे, इनमें से कोई भी सीरीज़ अगर आपने देखी है तो आपको आपके बाबा ssp दिखाई देंगे कुछ बोलते हुए, बेटा तू अकेला नहीं है एग्ज़ाम में, मैं तेरे साथ हूँ। अगर तूने वीडियोस देखा है बाबू तो देख, मैं बोल रहा था ये क्वेश्चन आएगा और आया हुआ है, राइट। सो बच्चा बिल्कुल घबराना नहीं है आप लोगों को, बट आज के दिन ना बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से आपको अपना रिवीजन करना है, एक उत्साह के साथ। देखिए किसी भी काम को जब हम करने जाते हैं और उत्साहहीन होकर के जाएंगे, वो काम कभी भी पूरा नहीं हो सकता। अगर हम अपने रामायण से कुछ सीखें तो जब समुद्र को लागना था तो उस वक्त जामवंत जी ने जो है हनुमान जी से कहा कि कौन सो काज कठिन जग में जो तुमसे हो नहीं पाएगा, क्योंकि वो राम सिया राम सिया राम सिया राम, मैं तो राम ही राम पुकारू करके साइड में बैठे हुए थे और सारे जो योद्धा बानर दल था वो परेशान था कि भाई कैसे छलांग मार के जाएंगे। और वो शांति से बैठे थे तो जामवंत जी बोले कि जाइए उनको जरा देखिए हनुमान जी कहाँ चले गए। फिर वो उनको याद दिलाते हैं और जब उनको याद दिलाते हैं कि तुम्हारा जन्म जो हुआ है राम काज के लिए ही हुआ है, उसके बाद एकदम मार पर्वत के समान जो है हनुमान जी महाराज बड़े हो जाते हैं और फिर बोलते हैं क्या करना है बताइए, जा करके रावणवा को अभी धर के मार दें, मार दे, पूरी लंका सहित दबा दें, उसको पनिया में फेंक दें, डुबा दें, बताइए क्या करना है। अब जामवंत जी ऐसे देख के बोलते हैं महाराज पहले नीचे आइए, आप आइए आइए नीचे आइए, ना आपको रावणवा को मारना है ना उसकी सेना सहित उसको पानी में डुबाना है, आप जो है बस इतना करिए कि जाके सीता माता का पता लगा करके आइए। इस छोटे से बात से ना मैं आपको सिर्फ इतना समझाना चाहता हूं कि आपको उत्साह रखना है अपने काम में। आपका काम क्या है, आज के दिन पढ़ाई करना है, उत्साह रखना है बच्चा। ऐसे मरे मरे से नहीं मैं फेल हो जाऊंगा, मैं फेल हो जाऊंगा, मेरे को कुछ नहीं आता सर, मैं ये कर लूँ क्या, मैं वो कर लूँ, कुछ नहीं। आप उत्साह रखिए कि कल हमारा एग्जाम है, हमारे ज़िंदगी का कोई वो डेट डिसाइड नहीं होने वाला है कि आज ही से सब कुछ जो है मैं जो बनने वाला हूँ या भगवान जी ने ऊपर वाले ने जो मुझे बनाया है, मैं जो है इसी चीज़ से डिसाइड होने वाला हूँ। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। उत्साह लेकिन रखिए बच्चा। तो अगर हनुमान जी महाराज उससे उत्साह नहीं रखते तो जा करके वैसे वहाँ सर्वनाश करके वापस नहीं आते, जला दिए थे ना लंका, वैसे ही कल आप लोगों को हनुमान जी की तरह ही पेपर को आग लगा करके आना है, माचिस मार करके नहीं आना है, ठीक है, वैसा कुछ नहीं है, लेकिन अच्छा करके आना है। अच्छा करके आना है इन द सेंस बेटा लिखना है, कुछ छोड़ो मत यार। मैं CBSE का पेपर चेक करने जा चुका हूँ और बहुत ही क्लियर कट इंस्ट्रक्शन होता है जो हेड डिपार्टमेंट्स होते हैं कि बच्चे अगर कुछ लिखते हैं तो you have to give the marks. खास करके वो बच्चे जो बिल्कुल उल्टा सीधा बेचारे किए हुए उनके पासिंग मार्क्स भी नहीं आ रहे हैं, तो लिखते हैं बच्चे तो उनको मार्क्स मिल जाता है, रिलेटेड आप लिखते हो तो मार्क्स मिल जाता है। फेल कौन होता है, मैं हर वीडियो में बार बार हम यही ना कह रहे हैं कि फेल वही होता है जो कुछ नहीं लिखेगा, है ना। तो हमको नहीं लगता है कि अगर आप इस चैनल से बच्चों लगातार पढ़े हैं तो आई डोंट थिंक सो कि आप लोगों ने कुछ भी जो है नहीं पढ़ा है और आप पेपर पूरा छोड़ करके आएंगे, ठीक। तो ज़रा ध्यान से देखिए मैं आपको जो कह रहा हूँ, जो किया है बच्चा आपने बेस्ट किया, आप कुछ नया आज के दिन ट्राई मत करिए। जैसे सबसे नया कि यूट्यूब पर कहीं हम दस बारह हज़ार लोग देख रहे हैं तो हम भी खुशी से मारे चले जाएं और वो आपको मामा बना रहे हैं कि पेपर यहीं से आएगा यही कर लो, कुछ नहीं होता है ऐसा, सब बकवास बात है, है ना। और आपका समय ही जाएगा, आप जाएंगे चैट में परेशान होंगे, लोग देखेंगे किसी का आंसर आ रहा है आपका आंसर नहीं आ रहा। आप शांति से आपने जिसे भी फॉलो किया, हम नहीं कहते हमें ही फॉलो किया, जिस टीचर को भी आपने फॉलो किया, जहाँ से भी पढ़ा है बच्चा, बस आपने जो पढ़ा है पहले उसी को रिवाइज करो, वो बेस्ट है। अब एग्जाम के ठीक एक दिन पहले कोई आपको कुछ ऐसा नहीं दे सकता है कि जिससे आपको साल भर कुछ नहीं आया तो आ जाएगा, है ना। ये वीडियो दोनों तरह के स्टूडेंट्स देख रहे हैं, मैं उसी हिसाब से बच्चों बोल रहा हूँ। उत्साह रखिए कि मैंने जो पढ़ा है वो मैंने बेस्ट पढ़ा है, अब मुझे इसी को रिवाइज करना है, नई चीज़ें कुछ इंक्लूड ना करो, ठीक। सेकंड बच्चा, जितना डेरिवेशन है physics में चैप्टर वन से चैप्टर फोर्टीन तक का, वो आपने नोटबुक में लिखा होगा, नहीं लिखा हो तो लिख लो, अभी भी समय है। हम काहे लिए कह रहे हैं डेरिवेशन करके जाइएगा बेटा, तो डेरिवेशन से ना जो आपको न्यूमेरिकल कभी कुछ फंसता है ना इधर उधर, तो आराम से आप कुछ ना कुछ उसमें लिख करके आएंगे, ठीक है। और जो बच्चे दबंग बैच चाणक्य नीति देखे हैं तो वो स्वाद चख चुके हैं physics की, इतना आसान है कि इंसान पहले काहे नहीं मिला, बाबा ssp चीकू भैया हमें पहले क्यों नहीं मिले, ठीक है। तो सारे डेरिवेशंस तो आपके पास आज के दिन होने चाहिए, नहीं है तो कमेंट में पिन वीडियोज़ है और TELEGRAM के अंदर आप जाएंगे तो वहाँ पर हमने एक साथ कलेक्शन में सारा चैप्टर वन टू फोर्टीन जितना भी हमने डेरिवेशन का जो भी कराया है उसकी वीडियो आपको मिल जाएगी और उसके नोट्स जो है आप देख लीजिए वहाँ से। बच्चा ये ज़रूर करो आप आज के दिन, ये NCERT बुक एक्सरसाइज एग्जाम्पल, जिन बच्चों ने पढ़ाई करी, जो बच्चे सिर्फ पास होना चाहते हैं तो उनके लिए तो ये अवॉइड है, बिल्कुल अवॉइड है। मैं कहूँगा एकदम दूरी बनाइए न्यूमेरिकल से, बिकॉज आपको न्यूमेरिकल से ही सबसे ज़्यादा डर लगता है। बट वो बच्चे जो सत्तर में से सत्तर मार्क्स लाने की चाह रखते हैं, आएगा बच्चा, आप NCERT एक बार ज़रूर करके जाएँ। आपने किया भी होगा मुझे पता है। तो नया चीज़ अटैम्प्ट करने से अच्छा है कि आज के दिन आप पूरा NCERT का बुक बैक एक्सरसाइज जो आप सॉल्व किए होंगे उसको एक एक बार देखते जाइए कि ये क्वेश्चन में ये फॉर्मूला था, ये तरीका था, ये ट्रिक था, ये कॉन्सेप्ट था, हमने इसको ऐसे करना है, ठीक है। उसके बाद बच्चा आप जो है फॉर्मूला को मल्टीपल टाइम रिवाइज करिए, जितना हो सके उतने बार कागज़ पे लिखिए। आज के दिन आपको दस से बारह घंटा तो पढ़ना ही है, उसमें फार्मूला जितने बार आप मल्टीपल रिवीजन कर दीजिएगा तो दुनिया की कोई ताकत नहीं है कि आपको फेल कर सके या आपको अच्छे मार्क्स लाने से रोक सके। तो जितना हो सके अधिक से अधिक फॉर्मूले का रिवीजन करिए, क्योंकि फॉर्मूला आपको याद होगा तो न्यूमेरिकल बन जाएगा, फॉर्मूला आपको याद होगा तो आपसे एमसीक्यू आसानी से बन जाएगा, ठीक है। एंड then बच्चा रिवीजन एक्सप्रेस करके हमने एक वीडियो दिया था आज के लगभग एक महीने पहले, जिसमें पूरा ढाई घंटे में कंप्लीट physics का रिवीजन है, ठीक है। तो ओनली टू एंड हाफ आवर में आपका पूरा कंप्लीट physics है। आप वो वीडियो जरूर देख लीजिएगा ईयरफोन लगा करके वन पॉइंट फाइव एक्स की स्पीड पे। और हो सके तो आज के दिन जो आपके पास समय बचा हुआ है, आपको कोई टॉपिक में दिक्कत आ रही है, कहीं कुछ परेशानी हो रही, तो ब्रह्मास्त्र चलाना ना भूलें। ब्रह्मास्त्र के चार वीडियो कॉन्सेप्ट वाले जरूर देख लेना वन पॉइंट फाइव एक्स की स्पीड। इसके अलावा और कुछ मत करिए, जैसे कि कोई नया चीज़, नया क्वेश्चन नहीं आया तो दिमाग में चलता रहेगा, पैनिक हो जाइएगा, आप डर जाइएगा। तो ये इस चीज़ से ना आपको बचना है बाबू आज के दिन, है ना। बाकी आपने जो पढ़ा है बेटा बहुत अच्छा पढ़ा है। कल के दिन हमने लाइव आकर के आपको, अ, हंड्रेड एम सी क्यू भी कराया था, आपने वो देखा होगा। तो इतनी चीज़ें हम कर चुके हैं, और अगर हम और चीज़ करने जाते हैं तो जो हमें आता रहता है हम वो भी भूल जाते हैं, राइट। तो बेहतर यही है कि आप जो किए हो बच्चा वो बेस्ट है, बस भरोसा रखो और अपनी मेहनत पर भरोसा रखो। और आज के दिन अपना, अब तक जब आप हंड्रेड परसेंट दे रहे थे ना, तो आज टू हंड्रेड परसेंट दे दीजिए, आज टू हंड्रेड परसेंट दे करके देखिए, बाकी सब अच्छा होगा बच्चा, बिल्कुल भी नहीं घबराइएगा, ठीक है। बाबा ssp की तरफ से आप लोगों को एकदम दिल से बच्चा, एकदम हम एकदम दिल से कह रहे हैं कि मैं आप लोगों के साथ हूं एंड ऑल द बेस्ट। मचा के आना बच्चा, फोड़ के आना। इस चैनल से आप लोगों को जो भी थोड़ा भी तरीक एक प्रतिशत भी हेल्प हुई है तो मेरे दिल को सुकून मिलेगा। एक कमेंट जरूर प्यारा सा लिख दीजिएगा एंड अपने जूनियर्स को जरूर बताइएगा, बिकॉज बहुत सारे विद्यार्थी पिछले छः साल से लगातार इस चैनल से पढ़ाई करते रहते हैं, ठीक है। कोई भी तकलीफ आ रही है बच्चा प्लीज़ कमेंट करें, हो सकेगा तो मैं रात को एक बार लाइव आकर के एक नॉर्मल कॉन्वर्जेशन करूंगा, ताकि आपकी जो एनर्जी है शैटर्ड अगर हो तो मैं उसे काम कर सकूं, एक ठिकाने पर लेकर के आ सकूं और फोकस्ड कर सकूं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। मेरा सफ़र बच्चा, शायद आप मुझे भूल जाओ थ्रू चैट, थ्रू कमेंट्स, मुझे सारे बच्चे, मैं ये आपको लगेगा सर झूठ बोल रहे हैं, बट नहीं, मुझे याद रहता है, बहुत सारे बच्चों के नाम याद हो जाते हैं। तो एक शिक्षक के लिए, गुरु के लिए ना, उसका शिष्य हमेशा शिष्य ही होता है। आज के एक साल बाद, दो साल बाद, तीन साल बाद आप किसी अच्छे पद पर होंगे, किसी अच्छी पोस्ट पर होंगे, मुझे बहुत खुशी मिलेगी। आप हमको पहचाने ना पहचाने, लेकिन अगर आप चलते हुए एक बार कभी कहीं मिल गए और बोल देंगे कि यार बाबा ssp आपसे ब्रह्मास्त्र पढ़े थे, चाणक्य पढ़े थे, बारहवीं तो आप ही से निकली थी, जो कि हर बार ऐसा होता है, विद्यार्थी मिलते हैं और ऐसा कहते हैं, दिल को बहुत सुकून मिलता है बच्चा। तो आप भले हमें भूल जाइएगा, लेकिन हम आपको नहीं भूलेंगे, आपको जब भी मिलेंगे बच्चा गले से ही लगा लेंगे, ठीक है। So you all are Very close to my heart and love you all मेरे प्यारे बच्चों। घबराना मत, कल का पेपर चाहे जैसा भी हो, अच्छा जाए तो भी मैं आपके साथ हूँ, बुरा जाए तो भी मैं आपके साथ हूँ। फेल होने से मत घबराना कि मैं फेल हो जाऊँगा तो क्या मेरा जीवन खत्म हो जाएगा, नहीं। और फेल होना ही क्यों है, इतनी सारी चीज़ें जब मैंने बता दी है, इतना करके जाओगे तो आप आराम से पास हो जाओगे बच्चा, ठीक है। बाकी मैं चाहता हूँ भौकाल मचाइए। And sachin sir physics at the rate Gmail dot com, Satvik thought and sachin sir physics Instagram पर कनेक्टेड रहिए बच्चा। लाइफ में कभी भी कोई भी प्रॉब्लम हो अपने बड़े भाई को ज़रूर मैसेज करना। हाँ, मैं ये ज़रूर कहूँगा कि हमेशा रिप्लाई कर पाऊँगा कि नहीं, लेकिन समय निकलता है बच्चा तो हम हर बच्चों तक पहुँचने की कोशिश हमेशा करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much, love you all and all the best. मचा के आइए बच्चे अपने CBSE बोर्ड physics के अंदर। एंड जैसे ही पेपर खत्म होगा शुक्ला जी जाएंगे रिव्यू लेने के लिए, तो वीडियो जरूर देखिएगा। एंड मैं कोशिश करूंगा इवनिंग में मेरा सारा स्लॉट खत्म हो जाए केजीएस का, खान ग्लोबल स्टडीज़ का, जहां मैं नीट पढ़ा रहा हूं। उसके बाद बच्चों हम आपको सॉल्यूशन भी बताएंगे कि कैसा पेपर का लेवल रहा, ठीक है। चलिए, all the best, love you all, जय हिंद।